हजबन और वाइफ एक ओल्ड टाउन में वापस आया और यही पर वाइफ का एक्स बॉइफ्रेंड था जब एक्स बॉइफ्रेंड इनके घर पर काम करने लगता है तो सब कुछ कॉंप्लिकेटेड हो गया हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको स्ट्रॉड डॉक्स एक हॉलिवड थिलर मुवी एक्सप्लेंड करने वाला हूँ अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्सप्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और एक कपल अपने ओल्ड टॉम में वाउपर जा रहा था एक्च्छल में टाउन वाइफ का है यहाँ पर वाइफ का नाम है एमी और हस्बंड का नाम है डेविड बहुत सालों पहले अपने ड्रेम्स को कम्लेट करने के लिए एक्ट्रेस बनने के एमी के फादर की टेथ हुई तो उनका घर उसे मिल चुका है तो इसे टाउन में आकर अभे रहने वाले थे इस टाउन में आने के बाद एमी को अपने बच्पन की सारी यादे आ रही थी एक बार में पोच्छते हैं बार में सब लोगों ने एमी और उसके निव हजबंड क को notice किया उन्हें डेविड सिटी से हैं इसलिए बहुत ही अजीब लगता वीग लगता है इसी बार में एमी का एकस बॉइफ्रेंट भी था जिसका नाम में चार्ली चार्ली आकर एमी से बात करता है एमी की घर पर काम करने के लिए डेविड ने आनलाइन जॉब डाला था और इसी जौब के लिए चारली ने अपलाई किया है तो इसके बारे में वो डेविड से बात करता है डेविड को अच्छा लगा कि एमी चारली को जानती है तो इसी वज़े से उसने घर रिपेरिंग का काम उसे दे दिया डेविड जब बार पर जाकर ट्रिंक ले रहा था तो डेविड को अच्छा लगता है यही बार में डेविड ने एमी और चारली की फोटो देखी जब वो स्कूल में थे तब एक दुसरे को डेट करते थे इसी टाउन में एक mentally unstable आदमी भी है जिसका नाम में जेरिमी एक्च्छल में जेरिमी को बहुत सालों पहले mental hospital में भीज द बोलता नहीं एमी ने जेरिमी को रिक्वेस्ट किये और वहाँ से चला गया घर आते वक्ट डेविड ने एमी से पूछा क्या चारली तुम्हारा boyfriend था एमी पूछती है क्या तुम्हें जेलस लगा फाइनली मैं तुम्हारी wife बनी यह दोनों मिलकर फिर अपना house देखते हैं इनने बहुत सारे काम की जरूरत पड़ेगी पर फिर भी इसके लिए हो excited है इनका shifting का काम स्टार्ट हो जाता है डेविड एक new movie पर काम कर रहा था तो इसी वाज़े से हो moving में help नहीं कर बाता तो एमी सब चीज़े देख लेती है अगली सुबा चारली बहुत जल्दी अपन इसे जरा लेट आना चारली भी बात मान गया हमें इन दोनों की conversation से लगता है यह शायद अब trouble होगा पर चारली ने इसे lightly लिया हुआ था थोड़ी देर में डेविड जब अपनी book पर काम कर रहा था तो अचानक से चारली का friend घर में आ गया उसने बियर निकाली और पर फिर भी जाकर उससे बात कर सकता है डेविड ने फिर चारली से इसके बारे में बात कि चारली को भी कुछ भी कलत नहीं लगता आथ चारली को उपने friends के साथ जल्दी hunting पर जाना था तो काम वैसे ही छोड़कर वो चले गए रात में चारली और उसके friends मिलकर discuss कर रहे थे यह डेविड के पास बहुत सारे पैसे है वो कुछ ना कुछ तो कर सकते है चारली ने का कि हमें काम के लिए जितने पैसे लगेंगे उतने हो हमें पे करने वाला है वो कुछ भी illegal करना नहीं चाहता रात में डेविड और एमी चेस खेल रहे थे और खेलती-खेलती intimate हो गे न अगर वो मेरी बेटी के आसपास दिखा तो मैं उसे बहुत मारूंगा जेरेमी का ब्रदर भी अशूर करता है कि वो कोई भी ट्रबल क्रेट नहीं करेगा इसके बाद नेक्स डे मॉर्निंग में एमी रनिंग कर रही थी रनिंग करते चारली और उसके सब फ्रेंड्स उसे बहुत बुरी नजरों से देखते हैं उसे बहुत जादा अनकमफटेबल लगा वो जब घर में तो इसके बारे में उसने डेविड से बात कि डेविड उसे कहता है तुम्हें सही से कपड़े पहनने चाहिए एमी को इस पर बहुत जादा गुस्सा आ गया वो कहती है यह सब मेरा ही फॉल्ट था डेविड गहता है कि अगर तुम अच्छे से कपड़े पहनोगी तो तुम्हें रिस्पेक्ट मिलेगी डेविड की इस घटिया सोच पर एमी को बहुत जादा गुस्सा आता है वो फिर अपने उपर के कमरे में गई वहां से चारली और उसके फ्रेंस को टाउन में जा रहे थे डेविड को टाउन से दूर यहाँ पर कोई भी कॉल का रिसेप्शन नहीं मिलता तो वो भी उनकी पीछे-पीछे आ रहा था वो बहुत स्लो कार चलाते 30 की स्पीड पर जो डेविड को अच्छा नहीं लगता वो उसे आगे जाने के लिए साइड दे किया था टाउन में आकर डेविड अवने कार का टायर बदलवाता है यही पर उसने एक लड़की को जेरेमी के साथ फ्लर्ट करता देखा इसका मतलब है जेरेमी खुच जाकर कोच की बीटी के साथ बात नहीं करता वो ही उसके पास आती है लास सीन में इसी बात को लेकर जे के बाद नेकसिन में एमी और डेविड चर्च में आय हुए थे डेविड गौड पर बिलिव नहीं करता वो एमी के लिए यहां आया हुआ था पर बीच में ही उठकर वो चला जाता है बाहर कार में जाकर वो सो रहा था सब कुछ खतम होने के बाद चारली डेविड के पास उसे कहता है मैं तुम्हें एक एडवाइस देना चाहता हो तुम्हें जो लगे वो तुम बिलिव कर सकते हो पर फिर भी इस तरीके से चर्च के बीच में उठकर जाना यह बहुत ही गलत है यह कुछ लोगों को डिस्रिस्पेक्टफुल लग सकता है वो उसे एक टाइप की नजर डाल रहे हो तो क्या किया चाहे यह खहकर वो चला गया इसके बाद नेक सीन में गेम देखने के लिए सारा टाउन आया हुआ था एमी कोच की बेटी से बात करे ही थी तबी जेरेमी आकर उसे बात करने लगता है यह कोच ने देखा उसे बहुत जादा गुसा आ गया वो डारेक्ली जेरेमी को आकर मारने लगता है जेरेमी सिर्फ बात कर रहा था कोच का इस तरीके से उसे मारना एमी को गलत लगा वो कोच को रोगने की कोशिश करती है पर कोच का एमी पर भी गुसा हो गया था चारली यह सब देखता है और कोच को कंट्रोल कर लेता है को हैंक कर दिया गया था वो देखकर बहुत ही डिस्टब हो जाता है एमी इस पर बहुत जातों गुसा हो कि उसे पता था चारली या उसके कुछ फ्रेंड्स नहीं किया होगा डेविड कहता है हम डारेटली उन्हें अक्यूज नहीं कर सकते हमारे पास कुछ प्रूब होना चा लेगी एमी के फादर को हंटिंग बहुत अच्छी लगती थी इनका एक ट्रैप घर में पड़ा हुआ था तो इसी को लगाने के लिए डेविड ने चारली से हेल्प ली एमी यहावर इनके सामने दूद लेकर आती है कहती है मेरी क्याट मुझे कहीं भी मिल नहीं रही ये देखकर सारे लोगों के expression change हो गए थे अगली दिन चारली के फ्रेंड हंटिंग के लिए जाने वाले थे तो उन्हेंने डेविड को भी invite किया डेविड को लगता है कि अगर उनके साथ गया उनसे जरा friendship की तो सब कुछ ठीक हो जाएगा तो इसलिए अगले दिन उनके साथ च आता है वो लोग भी गुश्य में डेविड को जंगल में छोड़ कर वहाँ से चले जाते है इसी के पैरलल में चार्ली एमी के घर पर पहुच जाता है एमी उससे घर में आने देने के लिए मना करे थी पर फिर विए जबरदस्ती घर में घुस गया उसे जबरदस्ती करने लग जाता है, एमे नों से रेजिस्ट करने की कुशिश की, पर वो कुछ भी कर नहीं पाए, चारली के साथ उसका फ्रेंड भी था, उसने भी एमी का रेप किया, डेविड रोड पर लिफ मांगता है, तो शेरिप उसके पास आया, गहता है, तुम यहाँ पर राइफल लेकर क से कहती है, तुम एक कावर्ड हो, जब एमी ने चारली और उसके फ्रेंड की कंप्रेंड डेविड के पास कही थी, तो डेविड ने कुछ क्या होता, तो चारली की आज कुछ भी हिम्मद नहीं होती है, एमी रोने लग जाती है, कहती है, मुझे यहाँ से दूर जाना है, अ जो भी हुआ, इस सबसे एमी मुवान करना चाहती थी, आज राज सारा टाउन मिलकर गेम देखने के लिए जा रहा था, तो यही देखने के लिए एमी और डेविड दोनों आये, यही वफे से कोच की बेटी जेरेमी से बात करने लगती है, गहती है कि मैरे गेम के लिए कु कि मैं उसे जेरेमी से बात करते हुए देखा था, कोच बहुत जादा गुस्सा हो गया, हर जगा पर उसे ढूणने लग गया, वो जब लॉकर रूम में आता है तो जेरेमी डर गया, कोच की बेटी की मुव पर उसने हाथ रख दिया, क्यों कुछ भी ना बोले, मुव पर हा पर ले और उसके फ्रेंज भी आये हुए थे, यह जब एमी उनने नोटीस करती है, तो उसे अनकमफटेबल लगता है, वो जल्दी से इस गेम से घर जाना चाहती थी, डेविड और एमी जब घर जा रहे थे, तो अचाना से डेविड उनके गाड़ी के सामने आ क्या, इस आ पर लगावर कोज उनी बेटी को ढूण रहा था, ढूणने में उसने चारली और उसके फ्रेंज से हेल्प ली, जब डेविड ने एमूलेंस के लिए कॉल किया था, तो इनमें से एक ने पुलिस के रेडियो उपर ये सब बात सुन ली, उन्हें पता चल गया कि जेरिमी डे बेटी उसके पास नहीं है, तो डेविड समझ गया कि शायद कोज की बेटी को कुछ हो गया है, और सारा ब्रेम जेरिमी पर आएगा, अगर वो जेरिमी को बाहर भेज देता है, तो सारे लोग मिलकर उसे मार डालेंगे, तो इसी वज़े से वो जेरिमी को बाहर नहीं बेज बेज था, वो कहता है कि पुलिस को बोला, उसके बाद ही हम जेरिमी को बाहर भेजेंगे, यहाँ बर बहुत सारा नौइज हो रहा था, तो शेरिफ भी वहाँ पर पहुच गया, सारे लोगों के हाथ में गन थी, शेरिफ ने सब लोग को शान्त होने के लिए कहा, शेरिफ इने उसकी डॉर्टर की साथ क्या क्या होगा, यह वो इमेजीन भी नहीं कर सकता, यही गुसे गुसे में उसने डारेक्ली शेरिफ पर गूली चला कर उसे मार डाला, डेविड है देखकर बहुत ज़्यादा डर जाता है, जल्ली से जाकर उसने सब डोर्स वेगरा सब कुछ लॉक कर दिया, एमी भी बहुत ज़्यादा डर चुकी थी, वह गहती है, भार बहुत सारे आदमी है, अभी हेल्प के लिए किसी को भी कॉल भी नहीं कर सकते, एमी को लग रहा था, कि उन्हें जेरिमी को उन्हें दे देना चाहिए, डिविड कहता है, हमने अभी अभी एक म बॉयल था, ये सारा को जो बॉयल करने लग गया, चारली और उसके फ्रेंड घर में आनी पा रहे थे, तो बाहर डिविड की बहुत ये एक्सपेंसियो कार उन्हें ने फोड दी, चारली का एक आदमी खिडके से अंदर आ रहा था, उसका हाथ जी जगा पर रखा हुआ था वही पर डिविड ने नेल गन से उसे पीन कर दिया, फिर जब्से में अपनी गन लेकर खिडकी में आया, अभी अभी जो ओयल डिविड ने बॉयल किया था, ये डारिकल उसके फेस में उडाल देता है, उसने दो लोग को इंजूर किया, तो डिविड अपने घर में गाने लगाता है एक ओपन इन्वाइट था फाइट के लिए चारली भी इस बात से इंप्रेस्ट हुआ चारली और उसके फ्रेंड गाड़ी में बैठता है ये गाड़ी डारेटली उन्होंने उनके वॉल में डाल दी अब कोश घर में अंदर खोस आया था डेविड छुप किया और कोश से उसकी गन उसने ले ली उसे शूट करकर वो मार डालता है सब को मारते मारते उसके गोलिया खतम होगे और अभी तक चारली जिन्दा था चारली का फ्रेंड और वो जल्दी से उपर के कमरे में पहुच जाते है चारली का फ्रेंड भी गुस्सा है तो एमी को मारने व हुई वो से मारने वाला था तभी एमी भी चारली को मारने लग जाती है चारली ने एमी से कहा कि वरी मत करो मैं तुम्हें प्रोटेक करूंगा तभी अचानक से डेविड ने पीछे से एक ट्रैप लेकर डाल दिया उसकी इंस्टंटली डेथ होगे फाइनली एमी के साथ जो को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोर मत फूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नएमी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये